नमस्कार फ्रेंड, आज मैं बनाने जा रही हूँ मसाला idli. मसाला idli बनाने के लिए मैंने गैस पे पैन रखा है और इसमें डाला है एक टेबलस्पून ऑयल, तीन से चार लहसुन की कलियों का पेस्ट, तीन से चार हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक बारीक कटा हुआ प्याज, इसको मिक्स करना है एक से दो मिनट और इसमें डालना है एक बारीक कटी हुई टमाटर, इसको भी मिलाना है और इसमें डालना है आधा टीस्पून चिल्ली फ्लेक, आधा टीस्पून हर्ब्स, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। इसको मिला के अच्छे से इसमें डालना है एक टीस्पून सोया सॉस, स्वाद अनुसार नमक। इसको मिला के इसमें डालना है cabbage. मेरे पास लाल cabbage अवेलेबल थी इसलिए मैंने डाली, आपके पास अगर ना हो तो मत डालिए। और इसमें डालना है बॉयल किया हुआ मैश आलू, इसको अच्छे से मिलाना है और ये हमारा मसाला एकदम रेडी हो गया है। अभी ठंडा करके इसकी हमें छोटी छोटी टिक्की बना लेनी है idli में डालने के लिए। ये हमारी टिक्की बन के रेडी हो गई है और देखिए idli का मिश्रण भी एकदम रेडी है। और इसमें डालना है स्वादानुसार नमक। मैंने idli का पेस्ट बनाने के लिए एक गिलास चावल लिया था और आधा गिलास उड़द की दाल ली थी और इसको पाँच घंटे अच्छे से भिगाया है। बाद में पिसा के इसको मैंने आठ से आठ घंटे रखा है। देखिए हमारी टिक्की डल गई है और चीज़ डल गया है और idli का मिश्रण ऊपर से डाल रहे हैं और ढक के हम पंद्रह मिनट पकाएंगे। पंद्रह मिनट हो गए हैं, हमारी idli पक के एकदम रेडी हो गई है। अभी इसको ठंडा करके निकालेंगे। देखिए अच्छे से निकल गई है और एकदम अच्छे से सॉफ्ट दिख रही है। अभी इसको हम काटेंगे। ये देखिए हमारी idli कट गई है। देखिए मसाला भी एकदम अच्छे से दिख रहा है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ साथ में कमेंट में बताइए मेरा वीडियो आपको कैसे लगा।